इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, comment करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी-बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए।
भारत के अंदर 170 मिलियन के करीब लोग रहते हैं मुसलमान। तो अगर आज हम भारत एक ही होता, हिंदुस्तान एक ही मुल्क होता, तीन हिस्सों में ना बटा हुआ होता, तो मुसलमानों की तादाद तकरीबन 600 मिलियन के करीब होती। तो ये एक बड़ी क़ुव्वत होती और इस वक्त जो मुसलमान 170 मिलियन के करीब भारत में हैं, जिस तरीक़े से उन पे ज़ुल्म व सितम हो रहा है, तो ये भी ना हो रहा होता तो ये मुसलमान एक बहुत बड़ी क़ुव्वत होते जमहूरी तौर पे भी। और ये भारत के लिए या किसी भी भारतीय हुकूमत के लिए बहुत मुश्किल होता कि वो मुसलमानों के ख़िलाफ़ उस तरह विक्टमाइजेशन करती जो आप कर रही है। तो ये मंतकी एतबार से तो बहुत ठीक है कि अगर मुसलमानों की तादाद 600 मिलियन होती तो हिंदुओं की तादाद तकरीबन आप कह लीजिए कि एक बिलियन के करीब होती, फिर भी तादाद में तो वो ज़्यादा ही होते। लेकिन अगर आप देखिए तो जब हमने आज़ादी ली भारत से तो उस वक्त भी रेशो तकरीबन इतनी ही थी, यही हम हालात थे। उस वक्त भी तकरीबन 100 मिलियन मुसलमान अगर थे तो यही हालात थे बुनियादी तौर पे, कोई फ़र्क तो नहीं था प्रोपोर्शनली स्पीकिंग। तो हमने आज़ादी ली क्यों? पहली बात तो ये याद रखिए कि क़ायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत कोशिश की कि हिंदुस्तान तक़सीम ना हो, बल्कि कैबिनेट मिशन जो 1946 में आया था उसमें भी प्रोविज़न्स थी कि मुसलम हिंदुस्तान एक ही रहे। लेकिन क्या किया जाए मोहम्मद हसन के जो कांग्रेस लीडरशिप थी उनका, उनकी नीयत पहले दिन से ही ख़राब थी। न वो क़ायद आज़म को वज़ीर आज़म जो, जो कि गांधी ने एक मरहले पे कहा भी कि जो पहले वज़ीर आज़म आज़ाद हिंदुस्तान के होंगे वो क़ायद आज़म को बना दीजिए, लेकिन नेहरू और जो है पटेल साहब वो इस पर राज़ी नहीं थे। तो उनकी नीयत पहले दिन से ही ख़राब थी। और अगर उन्होंने हिंदुस्तान की तकसीम की बात की भी है तो वो भी बुनियादी तौर पे उनके जहनों में ये था कि Pakistan तो तीन महीने से ज़्यादा चल नहीं सकता, तो ये वापस हमारे पास ही आएंगे, उनके जहनों में ये था। और फिर मैं ये बात नहीं मानता कि अगर आज हिंदुस्तान एक होता तो शायद मुसलमान बड़े खुशहाल होते, बल्कि आप यकीन करें कि मुसलमानों के हालात चलें जैसे तैसे भी होते, लेकिन हिंदुस्तान बहरहाल कोई मज़बूत रियासत ना होता कम अज़ कम। वहाँ पे मुसलमानों और इनके दरमियान जो है फ़सादात रहते और एक सिविल वॉर वाली सिचुएशन रहती और इंस्टेबिलिटी रहती। मैं समझता हूँ कि Pakistan का बनना कम अज़ कम हमारे हक़ में तो बहुत बेहतर हुआ, बांग्लादेश के हक़ में भी बेहतर हुआ। अगर बांग्लादेश के हक़ में बेहतर ना होता तो बांग्लादेश ने अलहदगी इख्तियार करके भारत के साथ शमूलियत इख्तियार कर लेनी चाहिए, कर लेनी थी। लेकिन उनको भी मालूम था कि दोबारा मिलना कितना ख़तरनाक हो सकता था। तो मैं समझता हूँ कि भारत का तक़सीम होना हिंदुस्तान का हम सब के लिए बेहतर रहा। और मुसलमान जो आज हम Pakistan में हैं, हम तो अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र अदा करते हैं कि हमें अल्लाह ताला ने एक अर्ज़ Pakistan दिया और इसमें हम, क्योंकि ये भी जो मैं पहले भी कहता हूँ कि Pakistan एक मुआजिज़ा है, इसको एक सियासी आप तौर पे एक ज़मीन मत समझिए या एक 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 ये अल्लाह ताला ने एक इसको बस बनवा लिया। गो कि हमने उस वक्त इस बड़े अहद व पैमान की अल्लाह ताला के साथ हम कि हम इसको एक इस्लामी फ़लाही ममलिकत बनाएंगे, वो सारे अहद व पैमान तो चले गए, वही सूदी निज़ाम और वही एक्सप्लॉयटेशन अभी तक चल रही है। तो Pakistan की जो है हम तरक्की इसलिए नहीं कर रहे कि हम अपनी, हमने अल्लाह ताला से, वो डॉक्टर इसरार अहमद कहते हैं कि हमने चूँकि अल्लाह ताला से ख़िलाफ़ वर्जी की है, आ, उनके वादे की पास हमने पास नहीं रखा, तो इस वजह से Pakistan में तमाम प्रॉब्लम्स हो रहे हैं। तो अभी भी मैं तो यही समझता हूँ कि Pakistan का बनना बहुत ज़बरदस्त हुआ और ये होना चाहिए था और हुआ, अल्लाह ताला ने उसकी मदद से ये हो गया। और अगर आप एक साथ भी होते तो और बहुत से प्रॉब्लम्स हो सकते थे। गो के भारत हिंदुस्तान में देखिए ना, अगर गुजरात मैसेकर हुआ या बाबरी मस्जिद गिरी तो उसके अलावा सिखों के साथ भी तो जो हुआ आपने देखा। गो के सिख उस वक्त तो बड़े पेश पेश थे मुसलमानों के ख़िलाफ़, लेकिन अगर अभी देखिए सिखों के ख़िलाफ़ भी 1984 में जो ऑपरेशन हुआ अमृतसर में, गोल्डन टेम्पल में, हम सब जानते हैं। उसके बाद और भी अभी भी जो सिखों के साथ हो रहा है कि सिख सिख किसानों के साथ, वो भी हम जानते हैं। तो माइनॉरिटीज़ का यही होता है, अगर माइनॉरिटी थोड़ी, अभी भी देखिए 170 मिलियन तो मुसलमान वहाँ पे रहते हैं, लेकिन जिस हाल में रहते हैं अल्लाह ताला की पनाह है। तो आप खुश होइए कि अल्लाह ताला ने आपको एक मुल्क दिया है, तो इस बारे में मत सोचिए। अब तो जो चलें, अगर जो होना था ठीक हुआ, गलत हुआ, सही हुआ, बस इस बहस का कोई फ़ायदा भी नहीं है, क्योंकि।
तो दोस्तों ये वीडियो होता है यहाँ पर ख़त्म। आप ये वीडियो यहाँ से छोड़कर जा सकते हैं। आप करते हैं इस वीडियो के बारे में बात। तो यहाँ पर Pakistan के फॉरेन फॉर्मर एम्बेसडर जो India में रह चुके हैं अब्दुल बासित ने एक सवाल का जवाब देते हुए बताया, अगर भारत, Pakistan और बांग्लादेश एक ही देश होते, मतलब पार्टीशन ना होता, तो तीनों देशों में लगभग लगभग सत्तर करोड़ मुसलमान होते और यहाँ पर एक अरब हिंदू होते मतलब तीस करोड़ का डिफरेंस रहता, फिर भी हिंदू फ़ायदे में रहता है, ऐसा कुछ डिस्कशन किया है। तो इस मामले में, इस मुद्दे में comment बॉक्स में आप भी बताएं आपकी क्या राय है। तो चलिए करते हैं इस मामले के लिए कुछ बातें। तो दोस्तों, भारत Pakistan बांग्लादेश एक होते तो उसकी पहले करते हैं पॉजिटिव बातें। अगर भारत Pakistan बांग्लादेश एक देश होते तो पहली पॉजिटिव बात कश्मीर मुद्दा नहीं होता। दूसरी पॉजिटिव बात, ये जो नदियों का पानियों का जो लफड़ा है ये भी नहीं होता, लेकिन ये स्टेट के रूप में India में है तो शायद इसका कोई दूसरा रूप होता और ये कुछ ना कुछ मतलब कुछ ना कुछ तरीके से होता। तीसरी पॉजिटिव पाक भारत Pakistan जो बॉर्डर पर इतना असला लेके भिड़ी रहती है ये नहीं होता। चौथी पॉजिटिव बात, India को इतने ज़्यादा हथियार शायद ख़रीदने की ज़रूरत ना पड़ती। और समझ सकते हैं, पता नहीं ये सिचुएशन क्या है, लेकिन शायद लगते ना लगते मुझे नहीं पता इसके बारे में, लेकिन शायद इतने ज़्यादा हथियार खरीदने की ज़रूरत ना पड़ती। अब करते हैं नेगेटिव बातें। तो दोस्तों, अगर भारत Pakistan बांग्लादेश एक होते तो डेफिनेटली हिंदू मुस्लिम फसाद बहुत ज़्यादा होते, क्योंकि आप जानते हैं आज के सोशल मीडिया ज़माने में एक तरफ मुसलमान किसी तरीके की डेमोक्रेसी में विश्वास ही नहीं रखते। ये सच है कि डेमोक्रेसी, और ये Pakistan media ने बोला है कि डेमोक्रेसी नाम का शब्द कहीं है ही नहीं, ये तो अंग्रेज़ों का बनाने दी, अंग्रेज़ों का बनाया हुआ सिस्टम है। हम तो उम्मा, मुस्लिम उम्मा, इस तरीके की खिलाफत और बादशाहत पर विश्वास रखते हैं। आपने ये बात है Pakistan media से ही सुनी है, तो शायद डेमोक्रेसी India में बहुत मुश्किल होती, लेकिन होती, ये ज़रूर है होती। और दूसरी बात, डेफिनेटली आपको पता है कि मुसलमान आज भी भारत Pakistan बांग्लादेश में अपने आप को समझता तो एक मुगलिया सल्तनत का बादशाह ही है, तो उस तरीके से ये लोग वैसा ही कुछ डील करते हैं। आपको पता है अभी शोएब अख्तर जैसा मतलब इतना बड़ा सेलिब्रिटी जो India में है वो भी अभी गज़वा हिंद की बात करता है। India में भी इस तरीके की बातें जो जाकिर नाइक था उसने काफ़ी की थी, जो कि सोशल मीडिया में सामने आने के बाद आपको पता चल गया कि ये लोग इस तरीके की बात करते कि हिंदू तो कोई धर्म ही नहीं है, ये वो हाँ थे हम मुसलमान, ये वो, इस तरीके की बातें होती तो ये शायद डाइजेस्ट करना बहुत मुश्किल है। और, और बहुत सारे नेगेटिव होते, आपको पता है कि इस तरीके के नेगेटिव होते कि आप समझ सकते हैं कि अगर जो भारत में अभी इतने कम मुसलमान अगर एज़ कंपेयर टू हिंदू हैं तो कितने सारे नेगेटिव हैं, तो अगर पूरा होल India एक होता तो डेफिनेटली बहुत सारे नेगेटिव होते। और Pakistan ने भी कुछ घंटा उखाड़ नहीं लिया है। आपको भी पता है Pakistan में तो लगभग लगभग 99% मुसलमान ही है ना, उनका अगर एक्चुअल फिगर आ जाए सामने, क्योंकि आपको पता वहाँ के कितने अच्छे जनसंख्या का काउंटिंग होती है, उन्होंने क्या उखाड़ लिया, कुछ भी नहीं उखाड़ पाए। जो कई लोग कहते हैं कि शरीयत का कानून लाएंगे तो ये हो जाएगा, वो Pakistan तो पूरी इस्लामी कंट्री, बांग्लादेश तो पूरी इस्लामी कंट्री, अफ़गानिस्तान तो पूरी इस्लामी कंट्री है। भाई ले आओ शरीयत, सब कुछ लगा दो, जो कुछ करना कर लो, उसके बाद तुम दुनिया में निकल जाओ सबसे आगे। तो कुछ भी नहीं हुआ, ये सब आपको भी पता है कि ये बातें सुनने में तो अच्छी लगती हैं, बहस में अच्छी नहीं लगती हैं। कई लोग कहते हैं कि India में शरिया कानून आ जाएगा तो रेप रुक जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। भाई Pakistan में तो है, रुका रेप, बांग्लादेश में तो है, रुका रेप, अफ़गानिस्तान में है, कुछ हुए हालात सही, हुआ कुछ उस देश की तरक्की, कुछ नहीं। अगर आपको खाली ऐसी चीज़ें करने में सोचने में मज़ा आता है तो फिर एग्ज़ाम्पल के लिए हमें बताएं, सऊदी अरेबिया में है तो सऊदी अरेबिया में शरिया कानून है तो सऊदी अरेबिया की आबादी कितनी है भाई? आबादी का रेशो भी देख लो। अगर वहाँ से बाहरियों को निकाल दो तो वहाँ की दस बीस लाख आबादी होगी। आपको भी पता है यूएई की बारह तेरह लाख आबादी है और उसमें बाकी मतलब बाहर के ऐड करेंगे तो अस्सी लाख बाहर के लोग हैं। तो आप ऐसा एग्जांपल नहीं दे सकते हैं, ठीक है। इतने कम आबादी में भी वहाँ पर कांड हो जाते हैं तो फिर तो बहुत बड़ी बात है। ऐसे बहुत सारे देश हैं तो शायद और अगर पूरा एक होता तो शायद डेफिनेटली हिंदू मुसलमान फसादात बहुत ज़्यादा होते, ये तो एक सच बात है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और शायद भारत इतना मतलब बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं होती, आप समझ सकते हैं। बंटवारा भी हमारे यहाँ एक सा नहीं हुआ, बंटवारा भी इतनी जल्दबाजी में हुआ कि ना यहाँ से आबादी का ट्रांसफ़र हुआ ना वहाँ से हुआ, इतने लोग मर कट गए तो उससे कितना डिसएडवांटेज हुआ, कितने लोग के परिवार बर्बाद हुए। यहाँ से जो लोग गए वो वहाँ नहीं पहुँच पाए, वहाँ से लोग जो आए यहाँ नहीं आ पाए, लगभग बीस तीस लाख लोग मर गए। तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव जरूर शेयर करना। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।